लोग देखेंगे कि कल के दिन बैंक निप्टी और निप्टी में किस तरीके का मुमेंटम हो सकता है और RBI पॉलिसी के बाद हम लोगों को किस तरीके का ट्रेड लेना चाहिए तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निप्टी का अनलिसिस अभी आपके सामने मेंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो निप्टी का स्पॉट का 15 मिनिट का चार्ट लगाया हुआ है कल के वीडियो में हम लोगों ने discussion किया था अगर market इस level के नीचे आ जाता है तो नीचे के side में ये हमारा target रहेगा exactly उसी level तक market आया और फिर वहाँ से range bound momentum में चला गया तो अभी कल के दिन अगर हम लोगों को trade करना है सबसे पहले हम लोगों को daily chart का analysis करना पड़ेगा daily chart के उपर किस तरीके का scenario बन रहा इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते है अभी आपके सामने में ने daily का chart लगाया हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो हमारे लिए support का level बन चुका था market ने उसके उपर close दिया हुआ है मतलब हम लोगों के पाथ जो hopes थे कि यह level पर market रुकेगा वो hopes आभी भी कायम है यह जो support का level है इसको आभी support क्यों consider करेंगे क्योंकि इससे पहले market ने multiple बार इस level को test किया हुआ है और आज के candle का जो closing दिया हुआ है वो 16,400 के उपर का closing दिया हुआ है 16,400 हमारे लिए एक crucial level की तरह काम करेगा कल के दिन market अगर flat open होने के बाद किस तरीके से trade करना है तो सुबे 7-9 बजे के बाद हम लोगों को जब तक RBI का credit policy नहीं आता तब तक market जो है वो एक range bound या consolidation की phase में रहने की probability है फिर 10 बजे जब RBI का credit policy आएगा initial पहले 15-20 minute में मतलब 10.30 बजे तक market एक दम volatile रहेगा तो यहाँ पे हम लोग no trade को इस्तमाल करेंगे क्योंकि यह volatility में stop loss trigger होने की high probability रहेगी और 10.30 बजे के बाद जब market में थोड़ा momentum शान्त हो जाएगा उसके बाद हम लोग trade identify करने की कोशिश करेंगे तो उसके लिए important level कौन से आभी समझ लेते है daily के इसाब से आपको clear cut हो गया कि यह जो support का level है यह support का level आभी भी market में valid है और अगर हम लोग देखेंगे तो यह consolidation के phase को downside की तरह break किया हुआ है तो market का जो sentiment है वो sentiment थोड़ा negative है लेकिन इस पर गोर करने वाली बात यह रहेगी कि PCR जो है वो 0.77 के करीब है मतलब market जो है ओर sold zone में है तो कल के दिन हम लोगों को short covering का एक बढ़िया opportunity मिल सकता है और परसों के जिन जो expiry है वो expiry के लिए भी बहुत बढ़िया setup बन सकता है तो अभी हम लोगों को intraday में opportunity ढूनना है तो हम लोगों को 15 minute chart के उपर switch होना पड़ेगा अभी आपके सामने में ने 15 minute का chart लगाया हुआ है ये 15 minute के chart में आपको यहाँ पे clear cut दिख रहा है कि market अभी consolidation की zone में है जब तक market consolidation की zone में रहता है most of the trader का stop loss यही पे trigger होता है तो मैं आपको recommend करूंगा जब भी आपको इस तरीके का कोई consolidation का zone मिलता है तो उस consolidation के zone में आप trade करना avoid कीजिए अभी कैसे identify करेंगे कि market range bound zone में है तो जब भी market एक low लगाता है और एक high लगाता है उसको break किये बिना market अगर ये zone में बना रहता है तो simple इसको बोलते है range bound zone अभी आगर आप देखोगे तो market ने यहाँ पर एक high लगाने के बाद यहाँ पर एक low लगाया हुआ है और market अभी in between consolidate कर रहा है तो better way हम लोग क्या करेंगे उपर की side में एक level को draw करेंगे नीचे की side में एक level को draw करेंगे कल के दिन market अगर flat open हो जाता है तो market RBI credit policy के पहले इसी zone में consolidate करेगा तो यहाँ पर हम लोग trade को avoid करेंगे अभी मैं ज्यादा importance कौन से travel को दूँगा कि अगर कल के दिन market जो है यह market उपर के side को break करता है मतलब 16,450 के उपर अगर market निकल जाता है तो वहाँ पे मैं buy करना prefer करूँगा क्यूंकि यह technical का पहला reason हो गया है कि market यहाँ पे consolidation की face को break कर रहा है सेकंड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे put call ratio जो है वो put call ratio oversold condition indicate कर रहा है मतलब market में आज नहीं तो expiry के दिन एक short covering का बड़ा upside का momentum भी हम लोगों को देखने को मिल सकता है तो इसकी वज़े से यह setup हमारे लिए important हो जाता है मालो की कल के दिन market directly gap up के साथ open हो गया तो immediate कोई भी trade लेने की कोशिश मत कीजिए RBI policy को आने दीजिए और फिर उसके बाद price action कैसे बनता है उसको देख के हम लोग trade करेंगे मैं अपने इस free वाले channel में update कर दूँगा जहाँ पे में free के signal देता हूँ इसका link वीडियो के नीचे description box में डाला हुआ है आप उसको join कर सकते हो अगर मान लो की कल के दिन market directly gap down हो सकता है तो morning session में हम लोगों को एक trade मिल सकता है market अगर 16,350 के नीचे आ जाता है तो एक morning session में 10-15 minute का एक downside का momentum हमको 40-50 point का मिल सकता है 16,300 के उपर दुबारा अगर हम लोग देखेंगे कि put के side में अच्छा खासा open interest बन चुका है तो वहाँ पे market pause ले सकता है तो यहाँ पे एक छोटा trade अगर आपको लेना है तो आप वहाँ पे भी trade कर सकते हो लेकिन मैं recommend करूँगा आपको कि कल आप जो है वो RBI credit policy आने के बाद ही trade लीजे जो आपके लिए better रहेगा अभी समझ लेते हैं कि bank nifty में किस तरीके का momentum बन रहा है और bank nifty में हमें कौन से level के उपर trade करना है अभी मैंने आपके सामने bank nifty का daily का spot का chart लगाया हुआ है candle भी इस level के नीचे close हो जाता है तो मतलब ये 34,950 के नीचे अगर market कल के दिन आ जाता है तो market में एक बड़ा fall हम लोगों को देखने को मिल सकता है क्यूंकि market में वहाँ पे space ज़्यादा बना हुआ है यह हो गया first point अभी second point जब भी हम लोग daily chart को देखते है तो daily chart का हम लोग analysis करते है candle का size और structure देखके तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि market ने आज एक indecision candle बनाया हुआ है यहाँ पर indecision candle हम लोग इसको क्यों बोलते है यह वाला जो candle है इसमें आपको clear cut indication हो रहा है कि selling का pressure market में यह candle में clear cut indication हो रहा है कि buying का pressure market में है लेकिन आज का अगर candle देखते है तो उसमें नाई selling दिखाई दे रहा है नाई buying दिखाई दे रहा है तो daily candle एक तरीके से neutral candle बन चुका है अभी intraday में अगर हम लोग जाते है तो intraday में एक बढ़िया opportunity हम लोगों को 35,000 के ऊपर मिल सकता है क्यों उसके पीछे का reason समझने की कोशिश कीजिए यहाँ पर आगर आप देखोगे तो इस top point से market में गिरावर चालू हुई थी और यह low point हम लोगों को मिल रहा है तो यहाँ पर हम लोगों के लिए continuous downtrend बना हुआ था अभी यह downtrend में आगर आप देखोगे तो market ने यह high बनाया हुआ है यह high एक round level के करीब आ रहा है 35,000 के ऊपर आ रहा है तो कल के दिन हम लोगों के लिए important level रहेगा 35,000 का अगर market इस level को break करता है तो वहाँ पे हम लोगों को 2-3 confirmation एक साथ मिल जाएंगे अभी कौन-कौन से confirmation technical होंगे और कौन-कौन से open interest के data के हिसाब से होंगे इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते है मैं आप लोगों को step by step guide बता रहा हूँ यह point को आप note down करके रखिये और note down करने के बाद इसको live market में analysis करना सिखिये अभी पहली बात यहाँ पर एक resistance का zone हम लोगों को मिल रहा है दूसरी बात यह downtrend line हम लोगों को मिल रहा है तिसरी बात यहाँ पर 35,000 का एक important psychological level है तो यहाँ पर अगर इस resistance level को market upside की तरफ break करता है तो same time यहाँ पर यह downtrend line भी break हो रहा है इसका मतलब market का sentiment change हो जाएगा यह हमारा first point हो गया यह trend line break हो गया second point जो भी लोगों ने यहाँ पे नीचे में sale के position बनाए रहेंगे most of the लोगों का stop loss जो रहेगा यह resistance level के उपर रहेगा तो जैसे ही market इस level के उपर आने की कोशिश करेगा यहाँ पे बहुत सारे लोगों का stop loss trigger होना चालू हो जाएगा जिसके वाज़े से market में एक buying का pressure आ सकता है next important point यहाँ पे 35,000 का जो level है market में अगर आप call के side में देखोंगे तो 35,000 में one of the highest open interest बन चुका है मतलब writer लोगों ने यहाँ पे sale का position बनाया हुआ है अगर इस level के उपर market आ जाता है तो यह writer लोग यहाँ पर trap हो जाएंगे इनके trapping के वाज़े से market में एक upside का momentum आ सकता है जिस case में हम लोग 35,100 का जो call है वो 35,100 के call को हम लोग यहाँ पर buy कर सकते है अभी buy करने के बाद हमारा stop loss 60-70 point रहेगा इस horizontal level के नीचे और हमारा target जो रहेगा वो target कहां तक रहेगा यह 35,000 के जैसे ही market 35,000-50 के उपर market निकलेगा हम लोग यहाँ पर buy का position initiate करेंगे और हमारा first target जो रहेगा वो first target यह resistance level रहेगा 35,160 के करीब का इसी level से market में एक 30 गिरावट हम लोगों को देखने को मिली थी तो जब भी market इस level के करीब आ जाएगा यहाँ पर seller लोग थोड़े से active हो जाएगे और वो market को नीचे लेने की कोशिश करेंगे तो वो time पर हम लोग आइदर थोड़ा सा quantity profit book कर लेंगे और price action को देखेंगे और अगर price action उपर का indicate करेगा तो हम लोग hold करेंगे आदरवाइस यहाँ पर profit book करके निकल जाएंगे यह होगा उपर के side का scenario अभी नीचे की side में अगर हम लोग देखेंगे तो हम लोगों के लिए एक ही swing लो यहाँ पे मिल रहा है तो कल के दिन लोग रहेंगे वो writer लोगों के लिए event का risk जादा है तो event के risk जब जादा रहता है तो हम लोगों को short covering का upside का momentum या long unwinding का downside का momentum रहेगा वहाँ पे एक बहुत बढ़या opportunity मिल सकता है और premium के दाम जो है वो भी अच्छे खासे कम हुए रहेंगे मतलब यहाँ पे एक बहुती बढ़या opportunity वाला trade हम लोगों को मिलेगा तो हम लोगों के लिए important रहेगा कि market जादा से जादा समय जोन में बिताए और कल के दिन आगर देड़ बजे के बाद हम लोगों को breakout मिल जाता है नल वीडियो में थैंक यू वेरी मच